पूरा देश परिशान है, हैरान है, समझ नहीं आ रहा है कि फाइनल से ठीक पहले पहलवान विनेश फोगाट का वजन 100 ग्राम कैसे बढ़ गया और उनको मैच से ठीक पहले आज शाम मैच होने वाला था फाइनल उससे पहले उनको उलम्पिक से डिस्क्वालिफाई कर दिया हर तरफ से प्रतिक्रिया आया रही है, लोग सवा में भी इस पर हंगावा हुआ है, सरकार के मंत्री जो है, खेल मंत्री वो तीन बजे इसका जवाब देंगे, लेकिन अभी तक की जो सबसे बड़ी प्रतिक्रिया आई है, विनेश फोगाट की डिस्क्वालिफाई होने के बाद, वो है देश के प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी जी का, उन्होंने ट्वीट किया है, ट्वीट करका उन्होंने क्या कुछ काया है, वह अपनी साथ ही निधी से समझते है, इधर आजें इक डेरे कामनार के, क्या निधी? उन्होंने भी लिखा है कि ये तुम्हारा नेचर रहा है हमेशा कि तुम चैलेंजिस का इस तरह से सामना करती हो तो वो अपनी तरफ से भू करें है मतलब एक तरीक से मोदी जी शांस व्हाद कर रहे है ये और ये पूरी घटना पर जो मुदी जी का ट्वीट आया है जो आ पर रहे है वह यह उनք कि तारीफ कर रहे हैं विनियस फोगाट कि वो कह रहे हैं कि तुम चैंपियंस तुम बहुत बहादूर हो तुम बहुत दृता से अभी तब चैलेंजेस का सामना करती आई हो पट यह जो हुआ है इसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है कि मैं कैसे इस दुख को एक्सप्रेस कर करिएगा तो ट्वीटर पे ट्रेंड हो रहा था हर तरब से प्रतिक्रिया आ रही थी प्रधारमंत्री मोदी जी के प्रतिक्रिया का इंतिजार हो रहा था हो सकता है वो भी इंतिजार कर रहे हो कि फाइनल के बाद वो प्रतिक्रिया देंगे लेकिन आज जो घटना हुई उ शब्द इस्तवाल किया उससे ये बिल्कुल साफ है कि वो सांतोना दे रहे हैं और वो ये मान चुके हैं कि जो घटना हुई अब उसमें किसी तरीके के बनलाओ की गुंजाइस नहीं है पदार मंतरी मोदी ने दुख जताया है इस घटना पे और वोने ने कहा है कि मेरे पास ये बताने के लिए कि आज जो हुआ है किसी के पास शब्द नहीं है ये बताने के लिए कि आज जो हुआ है विनेस फोगाट के साथ ऐसा लग रहा है कि विनेस फोगाट के साथ नहीं हुआ है समुझे देश के साथ हुआ है हम सब इंतिजार कर रहे थे कि आज शाम में वो फाइनल खेलेंगी, गोल्ड लेकर के आएंगी, गोल्ड नहीं भी आएगा तो सिल्बर तो कम से कम हमारी जोली में आएगा ही, लेकिन अभी कुछ दिर पहले ये ख़वर आई कि विनेज फोगाट चुकि वो पचास किलो ग्राम वजन में खेलती है, उससे 100 ग्राम ज्यादा उनका वजन हो गया है, जो ख़वर इसमें आ रही है, वो ये भी आ रही कि कल शाम से ही अधिकारी कोशिस कर रहे थे, विनेज फोगाट के कोच और बाकी लोग कोशिस कर रहे है, वो लगाता रातवर, इस पर काम होता रहा कि उनका वजन कम हो जाए, लेकिन वो नहीं हुआ, कुछ सवाल भी उठ रहे हैं, धीरे-धीरे सवाल और बढ़ेंगे, सवाल सबसे पहले तो यह है कि कल ही उनका मैच हुआ है, कल मैच के बाद उनका वजन 100 ग्राम कैसे बढ़ गया, जिसके लिए कोशिश हुई रातवर, लेकिन वो 100 ग्राम नहीं कम हो सका, यह कुछ इसनिती है, अभी बाकरी शब्द नहीं है, चाए वो पत्रकार हो, बाकि आप सब लोग हो, नेता हो, पॉलिटिशियन हो, किसी के पास शब्द नहीं है, इस दुख को और यह जो ख़वर हुई है, उसको बताने के लिए, लेकिन हम आपको यही बताना चाह रहे थी, कि इस घटना पर जो सबसे बड़ी प्रतिक्री के लिए आई है, वो है देश के प्रधारमंतरी, नेरेंदर बोदिगिगरोंस